तो दोस्तों, कहानी की शुरुआत में हमें जंग के बाद की दुनिया दिखाई जाती है, जब धरती पूरी तरह बंजर बन चुकी है। अब ना तो लोगों के पास ठीक से पीने के लिए पानी है और ना ही पेट भरने के लिए खाना, इसीलिए अक्सर यहाँ पानी और पेट्रोल के लिए जंगें होती रहती हैं। अब हमें मैक्स नाम का एक बंदा दिखाया जाता है जो पहले एक पुलिस ऑफिसर हुआ करता था और अक्सर उसे उन लोगों के विजन्स आते रहते हैं जिन्हें वह जंग में नहीं बचा पाया। तभी कुछ कबीलाई लोग गाड़ियों से उसका पीछा करते हैं। मैक्स उनसे बचने की काफी कोशिश करता है, लेकिन यह लोग उसे पकड़ लेते हैं और बंदी बनाकर पहाड़ी पर बने एक किले में ले जाते हैं। दरअसल यह लोग किले के सरदार इमॉर्टल, जो कि सिपाही हैं, जिन्हें वर वॉयर्स के नाम से जाना जाता है। फिर ये लोग मैक्स की कमर पर उसका ब्लड ग्रुप गोद कर उसे यूनिवर्सल डोनर बना देते हैं। तभी मैक्स किसी तरह उनसे बचकर भागने की कोशिश करता है, लेकिन इसी दौरान उसे विजन्स आने लगते हैं, जिनकी वजह से वह भ्रमित हो जाता है। और जैसे ही वह दरवाजा खोलता है तो नीचे बहुत गहरी खाई होती है, जहां से कूदने का मतलब था सीधे मौत के मुंह में जाना। इतने में ही वॉर वाइज आकर उसे पकड़ लेते हैं और वापस अंदर ले जाते हैं। अब हम किले के नीचे खड़े उन हजारों लोगों को देखते हैं जिनके पास ना तो खाना है और ना ही पानी। तभी जो पहाड़ी से बहुत सारा पानी नीचे छोड़ता है, जिसे वह जमीन के अंदर से प्रोसेस करके निकालता है। अब जब सब लोग पानी भरने के लिए आगे आते हैं और कहता है कि मैं तुम्हारा मुक्तिदाता हूं और एक दिन तुम मेरी ही बदौलत ऊपर उठोगे। अब हम जो कि सबसे काबिल सिपाही फ्यूरियोसा को देखते हैं, जो दूसरे कबीलाई लोगों के साथ व्यापार करने के लिए एक ओनायल टैंकर को लेकर जा रही है। यह ओनायल टैंकर एक तरह का जंगी टैंकर है जिसे वॉर रिक कहा जाता है। फ्यूरियोसा की सिक्योरिटी के लिए कुछ सिपाही उसके साथ जा रहे हैं। फिर अचानक फ्यूरियोसा अपना रास्ता बदल लेती है और वह सड़क छोड़कर पूर्व दिशा की तरफ जाने लगती है, जो दुश्मन लोगों का इलाका है। जब जो दूरबीन से यह देखता है तो उसे फ्यूरियोसा पर शक हो जाता है। फिर वह दौड़ता हुआ अपने लॉकर रूम में जाता है और देखता है कि उसकी पांचों बीवियां यहां से गायब हैं, जिन्हें उसने बच्चे पैदा करने के लिए यहां कैद करके रखा था ताकि वह अपने वंश को आगे बढ़ा सके। अब फ्यूरियोसा की इस बगावत से जो बुरी तरह भड़क चुका था, वह अपनी आर्मी को उसका पीछा करने के लिए तैयार करता है। वहीं हम मैक्स को देखते हैं, जिसे इन लोगों ने एक पिंजरे में कैद करके उल्टा लटका रखा था और नक्स नाम का बीमार सिपाही उसका ब्लड ले रहा था। अब नक्स को जब पता चलता है कि सब लोग बागी को पकड़ने जा रहे हैं, तो वह मैक्स को अपनी गाड़ी के आगे बांध लेता है और फ्यूरियोसा को पकड़ने के लिए सबके साथ हो लेता है। उधर फ्यूरियोसा जैसे ही दुश्मन के इलाके में एंटर होती है तो कुछ लोग ओनियल टैंकर पर हमला कर देते हैं, जिसके बाद फ्यूरियोसा के सिपाही भी उन पर पलटवार करते हैं और दोनों तरफ से जंग शुरू हो जाती है। उधर जो अपनी फौज लेकर टैंकर के नजदीक पहुंच जाता है और सब मिलकर दूसरे इलाके वाले लोगों को मार देते हैं। तभी जो कि सभी पत्नियां टैंकर से बाहर आती हैं, जिन्हें अंदर सांस लेने में काफी परेशानी हो रही थी, लेकिन फ्यूरियोसा उन्हें अंदर ही छिपे रहने के लिए कहती है।
तभी उनका सामना एक बहुत ही भयंकर रेतीले तूफान से होता है, जिसके अंदर जाते ही सब कुछ धुंधला दिखाई देने लगता है। इसीलिए टैंकर को रोक पाना किसी के लिए भी आसान नहीं था। लेकिन नक्स नाम का वह सिपाही जिसकी गाड़ी के आगे मैक्स बना हुआ था, वह फ्यूरियोसा का पीछा करता है और टैंकर को उड़ाने के लिए अपनी कार के अंदर पेट्रोल भरने लगता है, क्योंकि जंग में शहीद होना इनके लिए फक्र की बात होती है। अब इससे पहले कि धमाका होता, मैक्स उसका हाथ पकड़ लेता है और तभी फ्यूरियोसा पीछे से उनकी कार को टक्कर मार देती है, जिसके बाद उस कार के परखे उड़ जाते हैं। अब तूफान थमने के बाद जब मैक्स को होश आता है तो वह रेत में ढंसा हुआ था, लेकिन उसे फिर से विजन्स आने लगते हैं। फिर वह अपनी बॉडी से उस ब्लड पाइप को निकालता है जो नक्स की बॉडी से जुड़ा हुआ था, लेकिन अभी भी उसका हाथ जंजीर से बंधा हुआ था। फिर वह नक्स के हाथ पर सूट करता है, लेकिन गोली नहीं चलती। तभी उसे वह ओनियल टैंकर दिखाई पड़ता है जिसे फ्यूरियोसा रिपेयर कर रही थी, जिसके बाद मैक्स नक्स को उठाकर टैंकर की तरफ बढ़ता है और देखता है कि जो कि पांचों बीवियां नहा रही हैं। फिर मैक्स उन पर गन तान देता है और उनमें से एक को पानी का पाइप देने का इशारा करता है। अब जब एक लड़की मैक्स की चैन काटने लगती है तो फ्यूरियोसा मौका पाते ही उस पर हमला कर देती है और जैसे ही गन छीन कर उस पर गोली चलाती है तो वह खाली थी। तभी नक्स को भी होश आ जाता है और अब ये दोनों मिलकर फ्यूरियोसा को पकड़ लेते हैं। तभी मैक्स देखता है कि जो अपनी फौज के साथ यहाँ पहुंचने वाला है। फिर वह नक्स से अपनी चैन कटवा है और उसे एक पंच मारकर वहीं सुला देता है। तभी जो कि एक पत्नी बताती है कि हम लोग हरी घाटी की तरफ जा रहे हैं और मैं वहीं अपने बच्चे को जन्म दूंगी। लेकिन मैक्स उनका टैंकर चुराकर अकेले ही यहां से जाने लगता है। लेकिन थोड़ी ही दूर चलने के बाद टैंकर बंद हो जाता है, क्योंकि मैक्स किल स्विच को बाईपास करने का कोड नहीं जानता था। तभी फ्यूरियोसा पीछे से दौड़ती हुई आती है और बताती है कि इस टैंकर को केवल मैं ही चला सकती हूँ, क्योंकि इसके सीक्वेंसेस मैंने ही सेट किए हैं। फिर मैक्स उसे अंदर आने के लिए कहता है। फ्यूरियोसा कहती है कि मैं इन लड़कियों के बिना कहीं नहीं जाऊंगी, लेकिन मैक्स उन्हें साथ ले जाना नहीं चाहता था। फिर फ्यूरियोसा बताती है कि जो अगले फाइव मिनट में यहाँ पहुंच जाएगा और अगर हम यहाँ से नहीं निकले तो सबके सब मारे जाएंगे। फिर मजबूरन उसे सबको अंदर बिठाना पड़ता है, जिसके बाद फ्यूरियोसा रिक को लेकर आगे बढ़ती है। वह उसे मास्क हटाने के लिए एक टूल भी देती है, लेकिन मैक्स ट्रक में छिपे हुए सारे हथियारों को एक बैग में भर लेता है ताकि यह लोग उसके साथ कोई चालाकी ना कर पाएं। वहीं हम नक्स को देखते हैं जो दौड़कर टैंकर के पिछले हिस्से में छिप जाता है। फिर कुछ दूर चलने के बाद फ्यूरियोसा देखती है कि दूसरे कबीले के लोग भी उनका पीछा कर रहे हैं, जिनके पास बड़े-बड़े ओनियल टैंकर्स और आतिशबाज हैं। फिर अचानक ट्रक का पिछला हिस्सा जाम हो जाता है, जिसकी वजह से ट्रक की स्पीड कम हो जाती है। फिर मैक्स उसे ठीक करने के लिए पीछे जाता है। तभी नक्स केविन के अंदर जाकर फ्यूरियोसा को मारने की कोशिश करता है, लेकिन यह पांचों लड़कियां मिलकर उसे पकड़ लेती हैं और उठाकर टैंकर से बाहर फेंक देती हैं। तभी मैक्स बताता है कि कुछ बुलेट फार्मर्स तेजी से हमारी तरफ आ रहे हैं। फिर यह लोग एक घाटी से गुजरते हैं जो बाइकर गैंग्स वालों का इलाका है, लेकिन फ्यूरियोसा की उनके साथ डील हुई थी कि वो लोग उसे सुरक्षित यहां से जाने देंगे और बदले में फ्यूरियोसा उन्हें 3000 गैलन पेट्रोल देगी।
तभी बाइकर्स गैंग का बंदा दिखता है कि फ्यूरियोसा के पीछे पूरी की पूरी फौज चल रही है। उन्हें लगता है कि फ्यूरियोसा ने उन्हें धोखा दिया है और और इसीलिए वह लोग उस पर हमला कर देते हैं, जिसके बाद मैक्स टैंकर ड्राइव करता है और फ्यूरियोसा को बचाकर यहाँ से ले जाता है। वहीं यह लोग चट्टाने गिराकर रास्ता ब्लॉक कर देते हैं ताकि ये लोग जो कि आर्मी को रोककर ओनल टैंकर लूट सकें। तभी नक्स जो से मिलता है और बताता है कि मैं वॉर टैंकर पर था, जिसके बाद जो उसे अपने साथ ले लेता है। वहीं बाइकर्स फ्यूल टैंकर को रोकने के लिए उनका पीछा करते हैं, जिनसे पीछा छुड़ाने के लिए मैक्स और फ्यूरियोसा उन पर गोली चलाते हैं, जिसमें बहुत सारे बाइकर्स मारे जाते हैं। तभी जो टैंकर का पीछा करते हुए उन तक पहुंच जाता है और जैसे ही वह उन्हें शूट करने की कोशिश करता है तो उसकी एक प्रेग्नेंट बीवी आगे आ जाती है। फिर जो टैंकर रोकने के लिए नक्स को भेजता है, लेकिन उसके हाथ में बंधी चैन टैंकर में फंस जाती है और वह नीचे लटक जाता है। तभी जो का बड़ा बेटा टैंकर की स्टीयरिंग उखाड़ लेता है, जिसमें मैक्स का हाथ नीचे दब जाता है। फिर एंगर्ड बोल्ट कट्टर से चैन को काट देती है, लेकिन वह खुद टैंकर से नीचे गिर जाती है, जिसे बचाने के चक्कर में जो का ट्रक पलट जाता है, लेकिन उसकी पत्नी काफी जख्मी हो जाती है और अब वह काफी गुस्से में था। फिर कुछ दूर चलने के बाद फ्यूरियोसा इंजन को ठंडा करने के लिए रुक जाती है, लेकिन तो बाइकर्स तेजी से उनका पीछा कर रहे थे, जिन्हें वह सूट कर देती है। फिर मैक्स पूछता है कि जिस हरी घाटी के बारे में तुम बात कर रही हो वह यहां से कितनी दूर है। फ्यूरियोसा बताती है कि हमें पूरब की दिशा में रात भर का सफर तय करना होगा। फिर जो कि एक पत्नी टैंकर चेक करने के लिए पीछे जाती है, जहां उसे नक्स छिपा हुआ मिलता है। वह काफी बीमार हालत में था, लेकिन वह लड़की उसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताती। अब चलते चलते इन्हें शाम हो जाती है और यह लोग एक दलदली इलाके से गुजरते हैं, जहां मैक्स जो को रोकने के लिए कुछ डायनामाइट्स को जमीन में छिपा देता है। अब जैसे ही जो की आर्मी वहां से गुजरती है तो तेज धमाके के साथ उनकी कई गाड़ियां तबाह हो जाती हैं। साथ ही जो छोटी गाड़ियां थीं वह दलदल में फंसने की वजह से आगे नहीं आ पाती। फिर हम जो कि उस पत्नी को देखते हैं जो ट्रक से नीचे गिर गई थी। डॉक्टर जो को बताता है कि तुम्हारी पत्नी आखिरी सांसें ले रही है और उसके पेट में पड़ रहा बच्चा भी मर चुका है। वहीं हम मैक्स और बाकी लोगों को देखते हैं जो दलदल में फंस चुके ट्रक को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे थे। तभी फ्यूरियोसा देखती है कि एक बुलेट फार्मर तेजी से उनकी तरफ आ रहा है, जिसे रोकने के लिए वह निशाना साधी है और एक ही शॉट में उस ब्लड फार्मर को अंधा कर देती है। तभी नक्स टैंकर से बाहर आता है, जो इस दलदल से निकलने मैं उनकी मदद करना चाहता था। वह बताता है कि मैं पहले भी ये टैंकर चला चुका हूं, जिसके बाद मैक्स टैंकर को एक पेड़ से बांधता है और नक्स उसे बाहर निकालने में कामयाब हो जाता है। तभी बुलेट फार्मर्स पीछे से अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर देते हैं, जिसमें जो कि चारों पत्नियां बाल बाल बचती हैं। फिर मैक्स उन पर जवाबी हमला करने के लिए अकेला ही आगे बढ़ता है। वहीं यह लोग टैंकर के इंजन को ठंडा करने के लिए रुक जाते हैं। तभी एक बहुत बड़ा धमाका होता है और कुछ देर बाद फ्यूरियोसा सामने से मैक्स को आता देखती है, जो ब्लड फार्मर्स को मारकर उनके सारे हथियार लूट लाया था। साथ ही वह नक्स को टैंकर की स्टीयरिंग और उसका जूता भी देता है। अब ये लोग उस दलदली इलाके से होते हुए आगे बढ़ते हैं। जब अगले दिन सुबह होती है तो मैक्स को फिर से विंजन्स आने लगते हैं।
वह फ्यूरियोसा से पूछता है कि तुम उस हरी घाटी के बारे में कैसे जानती हो। फ्यूरियोसा बताती है कि मैं वहीं पैदा हुई थी, लेकिन बचपन में ये लोग मुझे चुरा कर ले गए। मैंने पहले भी भागने की कई बार कोशिश की थी, लेकिन इस बार मैं जंगी टैंकर चला रही थी, इसीलिए भागने का इससे अच्छा मौका और नहीं हो सकता था। तभी फ्यूरियोसा को एक टावर नजर आता है जिसे उसने बचपन में देखा था। फिर वह पास जाती है और देखती है कि टावर के ऊपर एक महिला मदद के लिए चिल्ला रही है। मैक्स कहता है कि यह कोई चाल है, जिसके बाद फ्यूरियोसा उन्हें अंदर ही रुकने के लिए कहती है और खुद नीचे उतरकर बताती है कि मैं भी तुम में से एक हूं। फिर मैं लड़की टावर से नीचे उतरती है और फ्यूरियोसा को पहचान लेती है, जिसके बाद बाइक पर सवार कुछ महिलाएं उनके नजदीक आती हैं जो फ्यूरियोसा की मां को जानती थीं। ये लोग फ्यूरियोसा से पूछते हैं कि तुम कहां से आ रही हो। फ्यूरियोसा बताती है कि मैं पश्चिम के किले से आ रही हूं जो इन पहाड़ियों के पीछे बना है। तभी फ्यूरियोसा इन महिलाओं से हरी घाटी के बारे में पूछती है। महिलाएं बताती हैं कि वो घाटी अब नहीं रही, अब वो सब बंजर बन चुकी है। ये सब सुनकर वो बहुत दुखी होती है और दोस्तों इसी के साथ ये कहानी खत्म हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलती हूँ अगली वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।